ब्लाइंड T20 में भारत की विस संदार जित धौनी के बाद ब्लाइंड सुजीत मुंडा ने किया जहरखंड का नाम रोसन लगतार भारत के तिसरी बार जित कर भारत ने इतिहास रच दिया इस जित पर परतेक भारत वासियों को गर्व है ब्लाइंड होते हुए भी अपने कड़े परिश्रम और हार नम आने के जज़बे के साथ सभी खिलाडियों ने इतिहास रच कर हमारे भारत देश का मान बढ़ाया है भारत के ब्लाइंड किर्केटर टीम ने बंगला देश को फाइनल में हरा कर ब्लाइंड वर्ल्ड कप का खिताब तीसरी बार अपने नाम कर लिया है हाइनल में पहले बल्ले बाजी करते हुए भारत ने बंगला देश को 278 रनों का लक्ष दिया जिसके बाद बंगला देश ने 157 रन पर ही रह गई और बंगला देश हार गई बलाइंड विशो कप का या मुकाबला बंगलूरू के एमचिन स्वामी स्टेडिया में खेला गया था इस मैच में जारखंड के सुजीत मुन्डा भी सामिल थे दुनिया को नो देख पाने वाला सुजीत मुन्डा आज दुनिया को जित लिया बलाइंड टी 20 वर्ल्ड कप पर भारत ने कबजा कर लिया भारतिये टीम में अपना जारखंड का लाल सुजीत मुन्डा भी था जारखंड में सुजीत मुन्डा के नाम पर अब वर्ल्ड कप जितने का खिताब है आप अनुभाव किजिए कि कितना कठिन होता होगा किर्केट का वो मैदान जहाँ कि हर खिलाडी अंदे होते होंगे केवल गेंद के आवाज से चोके छके लगाते होंगे इतना ही नहीं गेंद को फिल्ड से बाहर जाने से भी रोकना होता होगा कितना कठिन होता होगा भारत के बलाइन T20 वर्ड कब के जीत और हमारे जारखंड के लाद सुजीत मुंडा के लिए आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आये हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलू करना ना भोले